भारतीय पहलवान रवि कुमार दहिया बुधवार को टोक्यो Olympics में पुरुषों के 57 किग्रा वर्ग के फाइनल में पहुँच गए हैं। रवि कजाकिस्तान के नुरिस्लाम सनाएव को 9-7 से हराकर अपने पहले Olympics अभियान में फाइनल में पहुँचे थे। रवि के पास अब भारत के लिए एक रजत पदक है, जिसे वह 5 अगस्त को रूस के उगुएव जावुर के खिलाफ फाइनल में खेलने पर स्वर्ण में बदल सकता है। समाचार एजेंसी एएनआई द्वारा साझा किए गए एक वीडियो में रवि के परिवार के सदस्यों और पड़ोसियों को मैच में जीत की चाल चलते ही खुशी से झूमते देखा जा सकता है। नूरिस्लाम ने खेल में शुरुआती बढ़त हासिल करने के बावजूद रवि ने मजबूत वापसी की और त्वरित टेकडाउन को प्रभावित करके मैच को अपने पक्ष में कर लिया। इससे पहले रवि कुमार दहिया ने तकनीकी नॉकआउट के साथ अपने शुरुआती दो मुकाबले जीतकर अपने अभियान की शानदार शुरुआत की। उन्होंने अपने शुरुआती मुकाबले में पहले कोलंबिया के टाइग्रेरोस उर्बानो 13-2 को हराया, जिसके बाद उन्होंने बुल्गारिया के जॉर्जी वेलेंटिनो वांगेलोव 14-4 को हराया। मैच के बाद सचिन तेंदुलकर ने हरियाणा के पहलवान को बधाई देने के लिए सोशल मीडिया का सहारा लिया। इससे पहले दिन में लवलीना बोरगोहेन ने महिलाओं की 69 किग्रा वेल्टरवेट मुक्केबाजी स्पर्धा के सेमीफाइनल में तुर्की की बुसेनाज सुरमेनेली के खिलाफ हारने के बाद भारत के लिए कांस्य पदक जीता। अपनी हार के बावजूद लवलीना विजेंदर सिंह 2008 और मैरी कॉम 2012 के बाद Olympics में पदक जीतने वाली दूसरी और कुल मिलाकर तीसरी भारतीय महिला मुक्केबाज बन गई। भारतीय भाला फेंक खिलाड़ी नीरज चोपड़ा ने अपने पहले ही प्रयास में जेवलिन थ्रो फाइनल के लिए क्वालीफाई करके टोक्यो Olympics में पदार्पण की घोषणा की।